फ्रेंड्स हमारे यूट्यूब चैनल success adda91 में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन उत्तर प्रदेश जीके से रिलेटेड हैं, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन हैं सभी उत्तर प्रदेश से रिलेटेड हैं। और फ्रेंड्स इसमें हंड्रेड प्लस क्वेश्चन है, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और ये रिवीजन क्लास है। फ्रेंड्स आपको ज़रूर बताना है कि आपके हंड्रेड में कितने सही हुए। और फ्रेंड्स अगर कोई क्वेश्चन आपको आता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे किन शहरों से गुजरेगा? जो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है वो किन शहरों से गुजरेगा? तो देखिए लखनऊ, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ तथा गाजीपुर से गुजरेगा। ठीक है, आपको इन शहरों को अच्छे से याद कर लेना क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे किन शहरों से गुजरता है। ठीक है, तो आपको बताना है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाने वाला कर। तो फ्रेंड्स इसे स्थानीय मेलों पर कर कहते हैं। ठीक है, जो ग्राम पंचायतों पर जो कर लगाया जाता है तो वो जो स्थानीय मेले होते हैं, मेला कर, ठीक है, उन पर कर लगाया जाता है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है। तो फ्रेंड देखिए इसे इटावा को जाना जाता है। सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है, तो ये इटावा को जाना जाता है। चलिए friend next question, question number चार, भारतेंदु नाट्य अकादमी स्थापित हुई थी। तो फ्रेंड्स ये उन्नीस सौ पचहत्तर में स्थापित हुई। भारतेंदु नाट्य अकादमी जो स्थापना हुई थी इसकी, ये उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई थी। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में आ, मार मृदा पाई जाती है। उत्तर प्रदेश में तो ये फ्रेंड्स झांसी में पाई जाती है। ये मार मृदा झांसी में पाई जाती है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा किसने दी थी? शंभू महाराज जी को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की जो जिसने शिक्षा दी थी वो रहीमुद्दीन खान थे। रहीमुद्दीन खान ने शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी थी। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सात, मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है। मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है तो फ्रेंड्स ये गोवर्धन में किया जाता है। मुड़िया पूर्णिमा मेला का जो आयोजन किया जाता है वो गोवर्धन में किया जाता है। फ्रेंड्स संपूर्ण हिंदी है ये उत्तर प्रदेश की, तो इसे अच्छे से पढ़ लें, रिवीजन कर लें, ठीक है। ये रिवीजन क्लास है आपकी, इसलिए हमने वन लाइनर में से रख दिया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया था। प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया तो फ्रेंड्स ये प्रयागराज में खोला गया था। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, वह जनजाति जो बहुविवाह व्यवस्था को आचार मतलब आचरित करती है। तो फ्रेंड्स ये जौनसारी जनजाति है जो बहुत बहुविवाह को आचरित करती है। वह जनजाति जो बहुविवाह व्यवस्था में विश्वास करती है या वहाँ पे उनकी परंपरा है, तो ये जौनसारी जनजाति है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, काशी विद्यापीठ के संस्थापक हैं। तो फ्रेंड्स ये बाबू शिव प्रसाद गुप्त, बाबू शिव प्रसाद गुप्त थे, काशी विद्यापीठ के संस्थापक थे। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट का आयोजन किया गया था। तो फ्रेंड्स ये लखनऊ में किया गया था। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विद्यालय हैं। तो फ्रेंड देखिए केंद्रीय विद्यालय चार हैं उत्तर प्रदेश में, अगर सामान्य केंद्रीय विद्यालय जो है वो चार हैं। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन इकाई है। फ्रेंड्स ये बीघा, जो उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि की जो मापन इकाई है वो बीघा है। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर क्वेश्चन है, रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये हथकरघा उद्योग है। रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का जो सबसे बड़ा उद्योग है वो हथकरघा उद्योग है। अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की है। तो फ्रेंड्स दसवीं पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में मूल्यवर्धित कर अर्थात वैट लागू हुआ था। तो ये एक जनवरी 2008 में लागू हुआ था। मूल्यवर्धित कर वैट लागू हुआ था उत्तर प्रदेश में, तो एक जनवरी 2008 में लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर, उत्तर प्रदेश में एक रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना की जा रही है। तो फ्रेंड्स ये लालगंज रायबरेली में की जा रही है। अगला क्वेश्चन है एट्टीन नंबर क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव की स्थापना की गई है। तो फ्रेंड्स ये आगरा में की गई है। उत्तर प्रदेश में प्रथम जो खेल गांव है उसकी स्थापना की गई, तो ये आगरा में की गई है। अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, गंगा यमुना गोमती एवं झेलम नदियों में से उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। तो देखिए फ्रेंड्स ये झेलम नदी जो है वो उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। गंगा यमुना गोमती ये तीनों नदियां उत्तर प्रदेश से गुजरती हैं, पर झेलम नदी है जो उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर क्वेश्चन, भारत में चावल कृषि क्षेत्र, जो भारत में चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि है, तो फ्रेंड्स ये प्रथम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन नंबर, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल। तो फ्रेंड्स ये गन्ना है, मैंने आपको पढ़ा भी दिया है, ठीक है। इससे पहले जो हम क्लासें लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल की, हमने सारे क्वेश्चन उनमें कवर करा दिए, बट वो ऑप्शनल थे, इस वजह से हमने सोचा कि hundred plus question one liner रख दें ताकि आपका रिवीजन हो जाए। तो उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख नकदी फसल है वो गन्ना है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। तो फ्रेंड्स ये चित्रकूट में प्रथम विकलांग जो विश्वविद्यालय है वो चित्रकूट में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन है तेईस number, Guru Gobind Singh sport college की स्थापना की गई है। तो फ्रेंड्स ये लखनऊ में की गई है। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज की जो स्थापना लखनऊ में की गई है। अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर, उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन अर्थात सी ए डी, ठीक है, ये सी ए डी का पूरा नाम है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन परियोजना केंद्र स्थित है। तो फ्रेंड्स ये लखनऊ में स्थित है, ठीक है। जो कैड है उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन परियोजना केंद्र, ये लखनऊ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय जाना जाता है किस नाम से? तो फ्रेंड्स ये राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, संगीत शिक्षा के लिए उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ है वह कौन सा है? तो फ्रेंड देखिए भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय, भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय। अगला क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर, भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय कब बन गया? तो फ्रेंड्स ये चौबीस अक्टूबर दो हज़ार को ये भातखंडे संगीत संस्थान से लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय बन गया, चौबीस अक्टूबर दो हज़ार दो को, सॉरी दो हज़ार को। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। तो फ्रेंड्स इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज, उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना जो विश्वविद्यालय है वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क स्थापित है, तो बताएं फ्रेंड्स कहाँ पर स्थापित है? आपको अगर आता है तो आप आंसर जरूर दें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए लखनऊ में, ठीक है, यहाँ लखनऊ में स्थापित है। अब यहाँ से फ्रेंड देखिए कि क्वेश्चन डिसऑर्डर हुए, ठीक है, आंसर को मैंने क्वेश्चन में कन्वर्ट कर क्वेश्चन पे लिख दिया था, ठीक है। तो आपका ये जो लखनऊ, अब यहाँ पे ये तीस नंबर ये क्वेश्चन होगा, ठीक है, इकतीस हो गया है। अब यहाँ से क्वेश्चन का जो क्रम है वो चेंज हो गया है, ठीक है। रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है, बाकी क्वेश्चन सभी बिल्कुल वैसे के वैसे हैं, केवल क्रम चेंज हुआ है। रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है फ्रेंड्स बेतवा नदी पर, ठीक है, जो बेतवा नदी पर अवस्थित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है। उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है तो फ्रेंड्स ये सहारनपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान अवस्थित है। अगर फ्रेंड्स आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दें, ठीक है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवीजन करें, ठीक है, क्योंकि हम ज़्यादातर कोशिश करेंगे कि आपकी जो उत्तर प्रदेश की जीके वो सभी के सभी हम कंप्लीट करा दें, बस एक ही दो वीडियो में कंप्लीट करा देंगे। चलिए जी फ्रेंड्स, लखनऊ में केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान जो है वो लखनऊ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है। फ्रेंड्स ये झांसी में अवस्थित है। सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र झांसी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान अवस्थित है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान अवस्थित है फ्रेंड्स ये कानपुर में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीस नंबर, शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान स्थित है। शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान स्थित है फ्रेंड्स ये प्रयागराज में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान स्थित है फ्रेंड्स आगरा में। कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान आगरा में स्थित है। फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पूछे आते हैं क्वेश्चन उत्तर प्रदेश से, दस से बारह क्वेश्चन आते हैं और फ्रेंड्स कंप्यूटर से भी दस से बारह क्वेश्चन पूछे आते हैं, ठीक है। तो किसी भी मतलब चैप्टर हो या कोई भी सब्जेक्ट हो उसे हल्के से ना ले, ठीक है। जीके में बहुत ही अच्छे क्वेश्चन पूछे आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। देखिए इसमें फ्रेंड्स घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी मैचिंग करके रखा है, ठीक है, आपको सिर्फ पढ़ना है। देखिए फ्रेंड्स जो लकड़ी काष्ठ के खिलौने बनते हैं वो वाराणसी में, ठीक है, लकड़ी काष्ठ के जो खिलौनों के लिए मशहूर है वो वाराणसी मशहूर है। खेल का सामान मेरठ में और पीतल की जो मूर्तियां हैं वो मथुरा में मिलती हैं और दिया सलाई उद्योग बरेली में, ठीक है। तो हमने पहले से ही सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को हमने रखा है ताकि आपको बार बार मिलाना ना पड़े इधर उधर, ठीक है, केवल आपको रिवीजन करना है इस वजह से, ठीक है। और इनको हमेशा दिमाग में रखें क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन पूछे आते हैं, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Doctor Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है फ्रेंड्स। तो देखिए कानपुर में अवस्थित है। Doctor Ambedkar institute of technology for handicapped अवस्थित है, तो फ्रेंड्स ये कानपुर में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिए फिर से वही क्वेश्चन है, चालीस नंबर क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। देखिए नगर और उत्पाद फ्रेंड्स रेणुकूट ठीक है, ये एल्युमिनियम के लिए प्रसिद्ध है। रेणुकूट जो है वो एल्युमिनियम के लिए प्रसिद्ध है। ऋषिकेश एंटीबायोटिक्स के लिए प्रसिद्ध है। मेरठ ये खेल का सामान, ठीक है, खेल के सामान के लिए प्रसिद्ध है। और जो अलीगढ़ है आपके ताले के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इकतालीस नंबर। इसमें भी देखिए सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को आपको देखना है। केंद्र है फ्रेंड्स, फिर उद्योग है। आंवला उर्वरक उद्योग है, ठीक है, आंवला उर्वरक उद्योग में आता है। मोदी नगर रबड़ में, रबड़ के लिए जाना जाता है। बाराबंकी पॉलीफाइबर के लिए जाना जाता है। कानपुर विस्फोटक के लिए प्रसिद्ध है, जो कानपुर है विस्फोटक के लिए प्रसिद्ध है। बाराबंकी पॉलीफाइबर के लिए, मोदी नगर रबड़ के लिए प्रसिद्ध है और आंवला ये उर्वरक के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीस नंबर। इसे भी फ्रेंड्स देख लें, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, ठीक है, स्थान और उद्योग, ठीक है, कौन सा स्थान किस उद्योग से संबंधित है। तो फ्रेंड्स देखिए फिरोजाबाद में कांच की चूड़ियाँ बनती है, सभी को पता है कि फिरोजाबाद में कांच की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। कानपुर चमड़े के सामान के लिए प्रसिद्ध है और नजीबाबाद ये प्लाईवुड के लिए प्रसिद्ध है। सहारनपुर कागज और लुगदी के लिए जाना जाता है, जो सहारनपुर है वो कागज और लुगदी के लिए जाना जाता है। तो फ्रेंड्स अच्छे से पढ़ लें, चाहे आप स्क्रीनशॉट लें या आप बार बार आप रिवीजन करें, बट बहुत ही अच्छा रहेगा कि आप रिवीजन कर लें या फिर आप अपनी कॉपी में लिख कर पढ़ें या फिर स्क्रीनशॉट लें, जैसे आपको अच्छा लगे। लेकिन सर फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है ये, ठीक है, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन की क्लास है। अगर इन सभी को वैसे अगर हम वन लाइनर पे रखते तो लगभग दो सौ फान जाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से हमने अगर हम इनको अलग अलग कर देते सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, तो हमने मिलान में रखे इसी वजह से। तैंतालीस क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है आपका, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। देखिए औद्योगिक संस्थान और नगर, कौन सा औद्योगिक संस्थान किस नगर में? तो देखिए फ्रेंड्स इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज, ये फ्रेंड्स रायबरेली में, इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज ये रायबरेली में। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री फ्रेंड्स झांसी में, ट्रांसफार्मर की जो फैक्ट्री है वो झांसी में, जहाँ पर ट्रांसफार्मर बनते हैं। कृत्रिम अंग निर्माण निगम, तो फ्रेंड्स ये देखिए आपको पता है कि कानपुर में है, ठीक है, जो आर्टिफिशियल बॉडी के पार्ट बनाए जाते हैं वो फ्रेंड्स कानपुर में बनाए जाते हैं, ठीक है। उर्वरक कारखाना फूलपुर में, उर्वरक कारखाना जो है वो फूलपुर में है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, किशोरी शक्ति योजना का शुभारंभ हुआ था फ्रेंड्स, ये उत्तर प्रदेश से हुआ था। अगला क्वेश्चन है, गैंडे को पुनर्वासित करने का कार्य किस राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है? गैंडे को पुनर्वासित करने का जो काम है वो किस राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है? तो फ्रेंड दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेवन नंबर क्वेश्चन, सॉरी छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर सॉरी 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार, 2011 के जनगणना की अंतिम आंकड़ों के अनुसार बात की जा रही है यहाँ पे उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता का प्रतिशत कितना है? तो फ्रेंड्स सत्तर दशमलव तीन है।
2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता का जो प्रतिशत है वो 77.3 है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, जनसंख्या 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के प्रमुख 10 लाखी नगरों का सही क्रम क्या है? तो फ्रेंड्स जो 10 लाखी नगर हैं, ठीक है, तो उनका सही क्रम है कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, ठीक है, ये सही क्रम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का यह जिला सबसे अधिक जनसंख्या जनसंख्या का घनत्व धारण करता है। और फ्रेंड्स ये देखिए गाजियाबाद है जो ये सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है गाजियाबाद पे, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ है? गाजियाबाद पे है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल सर्वाधिक है, क्षेत्रफल लखीमपुर खीरी का। देखिए फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन आप पढ़ चुके हैं, ठीक है, बट यहाँ पे सिर्फ आप रिवीजन कर रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवीजन करें अच्छे से, एक बार में समझ में नहीं आए दो बार करें, तीन बार करें, बट रिवाइज करें, ठीक है। उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल जो है सबसे ज़्यादा लखीमपुर खीरी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, क्वेश्चन नंबर पचास, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या अधिक है फ्रेंड्स। तो देखिए बांग्लादेश, पाकिस्तान, जापान से अधिक है, बांग्लादेश, पाकिस्तान और जापान से अधिक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स इक्यावन नंबर, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के अधिकतम घनी आबादी एवं न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले क्रमशः हैं। तो फ्रेंड देखिए कहा जा रहा है कि अधिकतम जो घनी आबादी है वो सबसे ज़्यादा गाजियाबाद की है और उसके बाद सबसे कम जो है वो ललितपुर की है, ठीक है फ्रेंड्स। अच्छे से देख लें, अच्छे से पढ़ लें, तभी एग्जाम देने जाएं, ठीक है। जब तक आपको आएगा नहीं तो क्या फ़ायदा तुक्का लगाने से, कुछ मिलने वाला नहीं है आपको, ठीक है। तो अच्छे से रिवीजन करें और जी मन लगा कर पढ़ें, ठीक है, जी जान लगा कर पढ़ें, क्योंकि ज़्यादा दिन समय नहीं बचा आपको, दस बारह दिन बचे हैं, अच्छे से पढ़ लें। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? तो फ्रेंड देखिए साक्षरता दर की बात की गई तो सबसे कम श्रावस्ती जिला की है। उद्योग जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की जो साक्षरता दर है वो सबसे कम है? तो फ्रेंड्स ये श्रावस्ती की है, ठीक है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन है आपकी स्क्रीन पर, किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है? तो फ्रेंड्स सिख, सिख समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है। अगला क्वेश्चन है चौवन नंबर, उत्तर प्रदेश का आगरा, प्रयागराज, कानपुर एवं लखनऊ में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग टू द्वारा नहीं जोड़ा जाता है? तो फ्रेंड देखिए लख लखनऊ नहीं जोड़ा जाता। उत्तर प्रदेश का आगरा, प्रयागराज, कानपुर एवं लखनऊ में से कौन सा जो नगर है वो राष्ट्रीय महामार्ग टू द्वारा नहीं जोड़ा गया है या जोड़ा जाता है? तो फ्रेंड्स ये लखनऊ नहीं जोड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन है पचपन नंबर क्वेश्चन, जौनपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ एवं सोनभद्र में से कौन सा जनपद है प्रयागराज जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता है? तो फ्रेंड देखिए सोनभद्र जो है ये प्रयागराज के साथ सीमा नहीं बनाता है। बाकी आपका जौनपुर हो गया, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, ये तीनों प्रयागराज के साथ सीमा बनाते हैं, बट सोनभद्र सीमा नहीं बनाता है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश के जिलों का उत्तर प्रदेश से दक्षिण दक्षिण सही क्रम क्या है? तो यहाँ पे देख लें फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश के जिलों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम, ठीक है। तो सिद्धार्थ नगर हो गया, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर, संत रविदास नगर। अच्छे से देख लें, अच्छे से पढ़ लें, क्योंकि इसी तरह के क्वेश्चन पूछे आते हैं, ठीक है। सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ऐसा नहीं कि नहीं पूछे गए हैं, इसी तरह के क्वेश्चन पूछे आते हैं और इन्हीं से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और सभी ये पूछे गए क्वेश्चन हैं जितने भी हमने रखे हैं। चलिए और सत्तावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले में निवास करती है? तो फ्रेंड्स ये माहीगीर जनजाति है जो बिजनौर जिले में निवास करती है, ठीक है। अनुसूचित जनजाति की बात हो रही है यहाँ पे। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन है कि सुरहा ताल पक्षी विहार अवस्थित है। सुरहा ताल पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है फ्रेंड्स? तो ये बलिया जिले में स्थित है, ठीक है, बलिया, बलिया जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनसठ, फिफ्टी नाइन, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन सा है? तो फ्रेंड्स देखिए हस्तिनापुर है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार ये हस्तिनापुर है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स साठ नंबर, गाजियाबाद जनपद में आलमगीरपुर, गाजियाबाद जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातत्वीय सामग्री प्रतिबिंबित करती है, प्रतिबिंबित करती है। तो देखिए फ्रेंड्स हड़प्पा संस्कृति को, हड़प्पा संस्कृति को प्रतिबिंबित करती है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है। तो देखिए फ्रेंड्स ये बिरहा उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स बासठ नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने पहले ही बता दिया है कि हमने सभी जितने भी क्वेश्चन दिए हैं सूची मिलाने वाले, हमने सभी का मिलान पहले से ही कर रखा है, ठीक है। सूची फर्स्ट का और सूची सेकंड का, ठीक है, हमने इन सभी का मिलान पहले से ही कर रखा है, केवल आपको रिवीजन करना है, ठीक है, आपको रिवीजन करना है। तो देखिए लोकगीत हो गए और ये क्षेत्र हो गया, कौन सा लोकगीत किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देख लें जो बिरहा लोकगीत है ये पूर्वांचल से संबंधित है, रसिया है ये ब्रजभूमि से संबंधित है, आला बुंदेलखंड से संबंधित है, कजरी अवध से संबंधित है, ठीक है, कजरी अवध से, आला बुंदेलखंड, रसिया ब्रजभूमि, बिरहा पूर्वांचल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे ये भी फ्रेंड्स सुमेलित है।
आला महोबा, ठीक है, आला जो है वो महोबा से संबंधित है, रसिया बरसाना से संबंधित है, कजरी मिर्जापुर से संबंधित है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, ठीक है फ्रेंड्स देख लें, देखिए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जिस तरह से मैंने मैचिंग दी है इसी तरह की क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देवा शरीफ जो है, देवा ये बाराबंकी से संबंधित है, कभी आप देवा गए होंगे, ठीक है, लखनऊ के आगे देवा बाराबंकी, ठीक है। तो ये, ये क्या लख देवा जो है वो बाराबंकी में, आला महोबा, मिर्जापुर, कजरी। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान स्थित है फ्रेंड्स, ये लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है छियासठ नंबर, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय स्थित है। बताएं फ्रेंड्स कहाँ स्थित है ये मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय? तो फ्रेंड्स ये लखनऊ में स्थित है। मोतीलाल नेहरू बाल जो संग्रहालय है ये लखनऊ में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सड़सठ नंबर क्वेश्चन, मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय, मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थान की स्थापना की गई थी। तो फ्रेंड्स रामपुर में की गई थी, ठीक है। ये मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थान की स्थापना की गई थी। तो फ्रेंड्स ये रामपुर में की गई थी। जो भी फ्रेंड्स इसके जो ये, ये जो जिनका कॉलेज है प्रेजेंट टाइम, वो भी शायद जेल में, आप जानते भी होंगे आजम, ठीक है, आजम खान को तो आप जानते ही होंगे। तो ठीक है, ये उन्हीं के नाम पर जो इनका इन, इन्हीं का कॉलेज है ये, क्या कहते हैं मौलाना मोहम्मद जौहर अली जो कॉलेज विश्वविद्यालय है ये आजम खान का ही कॉलेज है रामपुर में। तो इस समय वो सभी लोग जेल में हैं, ठीक है। उनकी वाइफ, उनके बेटे अब्दुल्ला और जो क्या कहते हैं आजम खान, ये सभी लोग जेल में हैं। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। ये फ्रेंड्स कौशाम्बी है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध धर्म दोनों का जो तीर्थ स्थल है प्रसिद्ध, ये कौशाम्बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत कला भवन संग्रहालय अवस्थित है फ्रेंड्स, ये वाराणसी में, ठीक है, वाराणसी में अवस्थित है। भारत कला भवन संग्रहालय अवस्थित है तो ये वाराणसी में अवस्थित है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष संख्या का अनुपात है। तो देखिए फ्रेंड्स ये 912 महिलाएं प्रति हजार पुरुष, एक हजार पुरुष पर, एक हजार पुरुष पर फ्रेंड्स नौ सौ नौ सौ बारह महिलाएं हैं, एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ बारह महिलाएं हैं फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में। देखिए फ्रेंड्स, महिलाओं का जो प्रतिशत है बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। एक हज़ार पुरुष पे कम से कम एक हज़ार होनी चाहिए, एक हज़ार से ज़्यादा ही होनी चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो अनुपात है वो केरल पे है, एक हज़ार से ज़्यादा है, ठीक है। जो महिलाएं हैं केरल में अधिक हैं और वहाँ पे पुरुष कम है। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स क्या है, सभी उल्टा है, यहाँ पे उल्टा है, क्योंकि यहाँ पे जाति प्रथाएं बहुत ज़्यादा हैं और जो बच्चे पैदा होते हैं, महिलाएं जो बच्चियां होती हैं, उन्हें लोग पहले ही मतलब मार देते हैं। मतलब काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। आप जानते हैं जैसे बिहार है, उत्तर प्रदेश है, यहाँ पे अभी साक्षरता दर जो बहुत कम है, सबसे ज़्यादा इलिट्रेशन है और इलिट्रेशन की वजह से ही ऐसा है, ठीक है। केरल जो है ये विकसित राज्यों में आता है, केरल जो है वो विकसित राज्यों में आता है, इसलिए वहाँ पे महिलाओं की जनसंख्या जो जनसंख्या संख्या है वो पुरुषों से अधिक हो गई है, ठीक है। और यहाँ पर का है उल्टा है, उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह जो मध्य प्रदेश, यहाँ जो आसपास के जो कंट्री सॉरी जो स्टेट हैं, ठीक है, जो पड़ोसी जो अपने राज्य हैं उत्तर प्रदेश के, यहाँ पे बिल्कुल उल्टा है, ठीक है। जो बच्चियाँ पैदा होती हैं, लड़कियाँ पैदा होती हैं, इन्हें क्या है अभिशाप मानते हैं इन्हें, ठीक है। बहुत से लोग, सरकार ने बहुत से कदम उठाए हैं, बट फिर भी लोग अभी भी लड़कियों को कोख में ही मार देते हैं, पैदा होने ही नहीं देते। इसलिए सरकार ने बहुत ज़्यादा कड़े कानून बनाए, लेकिन फिर भी कानूनों का लोग उल्लंघन करते रहते हैं। लेकिन अब ज़्यादातर लोग नहीं कर पाते हैं, फिर भी काफ़ी सुधार हुआ है, पहले से बहुत ज़्यादा सुधार हुआ है उत्तर प्रदेश में। तो ठीक है फ्रेंड्स, नौ सौ बारह है। अब जो दो हज़ार ग्यारह की जन जनगणना है फ्रेंड्स, अभी जो जनगणना हुई नहीं है, अब आगे जो जनगणना होगी तो उससे पता चलेगा कि अब कितना हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं हम। उत्तर प्रदेश में से किस स्थान पर एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थित है? तो फ्रेंड देखिए ये नरोरा में स्थित है। उत्तर प्रदेश में से किस स्थान पर एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थित है? तो फ्रेंड्स ये नरोरा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है बहत्तर नंबर क्वेश्चन, बिड़ला समूह द्वारा एक 600 मेगावाट क्षमता के ताप विद्युत संयंत्र का निर्माण किया जा रहा है। फ्रेंड्स ये रोजा में किया जा रहा है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल मिट्टी पाई जाती है किस जनपद में? लाल मिट्टी किस जनपद में पाई जाती है फ्रेंड्स? तो देखिए मिर्जापुर और झांसी में पाई जाती है। लाल जो लाल मिट्टी पाई जाती है वो मिर्जापुर और झांसी में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल है, सभी को पता है कि गेहूं उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि उत्तर प्रदेश का परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है? उत्तर प्रदेश का जो परीक्षा बांध है फ्रेंड्स वो बेतवा नदी पर अवस्थित है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लें हम, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, ठीक है। इसमें सही सुमेलित करना है। तो फ्रेंड्स हम पहले से ही सब सही सुमेलित हैं, बट आपको केवल रिवीजन करना है, फिरना है।
आप एक सरसरी नज़र मारें और देखते चले जाएं, ठीक है। देखिए गंगा है जो वाराणसी में, ठीक है, गंगा नदी वाराणसी में, गोमती सुल्तानपुर, राप्ती गोरखपुर, सरयू अयोध्या। देखिए जो वाराणसी वो गंगा किनारे पे, गंगा नदी किनारे बसा है, और गोमती जो सुल्तानपुर है वो गोमती नदी किनारे, गोरखपुर राप्ती नदी किनारे, अयोध्या सरयू नदी किनारे बसा, ठीक है। तो आप केवल इन्हें रिवाइज, रिवाइज करते जाएं। चलिए फ्रेंड्स सत्तर नंबर क्वेश्चन है, निचली गंगा नहर का उद्गम स्थल गंगा पर है। निचली गंगा नहर का जो उद्गम स्थल है गंगा पर है, तो फ्रेंड्स नरोरा में। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है, तो फ्रेंड्स ये गोकुल बैराज परियोजना है, गो-, गोकुल बैराज परियोजना उत्तर प्रदेश की जो पेयजल परियोजना है ये गोकुल बैराज परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स सेवन नाइन, ठीक है, उन्यासी नंबर क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है। फ्रेंड्स देवा शरीफ, ठीक है, देवा शरीफ बाराबंकी, अभी आपने ऊपर पढ़ा था, ठीक है। प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की जो मजार पर मेला लगता है वो फ्रेंड्स देवा शरीफ बाराबंकी में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड अस्सी नंबर क्वेश्चन है, सारनाथ स्थित है, तो ये फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में स्थित है। सारनाथ जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किसे सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया? किसे सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया? तो फ्रेंड्स बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी को सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी एकेडमी जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा तथा विकास के लिए स्थापित किया गया था स्थित है फ्रेंड्स, ये प्रयागराज में स्थित है। हिंदुस्तानी एकेडमी जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा तथा विकास के लिए स्थापित किया गया था वह स्थित है फ्रेंड्स प्रयागराज में अर्थात इलाहाबाद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 83 है फ्रेंड्स, परहिया जनजाति की निवास करती है। परहिया जो जनजाति है वो सोनभद्र में निवास करती है। परहिया जनजाति सोनभद्र में निवास करती है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को की स्थिति का मुख्य कारण है इसकी निकटता शक्ति के स्रोतों से। उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को की स्थिति का मुख्य कारण इसकी निकटता से शक्ति के स्रोतों से है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स पचासी नंबर क्वेश्चन, लखनऊ योजना का संबंध किससे है? फ्रेंड्स सड़क से। लखनऊ योजना का जो संबंध है वो सड़क से है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कर्मा जिस क्षेत्र का लोक नृत्य है उसमें समाविष्ट जिला कौन सा है? फ्रेंड्स सोनभद्र है। कर्मा जिस क्षेत्र का लोक नृत्य है उसमें समाविष्ट जो जिला है वो सोनभद्र है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सत्तासी नंबर क्वेश्चन है। सत्तासी नंबर क्वेश्चन, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, मेला और स्थान, ठीक है, मेला है और ये स्थान दिए गए हैं, ठीक है। माघ मेला प्रयागराज से संबंधित है फ्रेंड्स।
जो झूला मेला है ये वृंदावन से संबंधित है। पशु मेला फ्रेंड्स बटेश्वर से संबंधित है। देवा मेला संबंधित है बाराबंकी से, ठीक है। देवा मेला जो अभी आपने पढ़ा है जस्ट ऊपर, देवा मेला, ठीक है, देवा शरीफ का, ये बाराबंकी से संबंधित है। पशु मेला बटेश्वर से, झूला मेला वृंदावन और माघ मेला प्रयागराज। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स अट्ठासी नंबर, उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर फ्रेंड्स शारदा नहर है। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जो लंबी नहर है यह शारदा नहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है, नवासी नंबर क्वेश्चन है। देखिए सभी क्वेश्चन सुमेलित हैं अच्छे से, ठीक है। तो अमीर खुसरो फ्रेंड्स एटा से संबंधित है, मिर्जा गालिब आगरा से संबंधित है, जोश है ये मलिहाबाद से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड नाइन्टी नंबर, नब्बे नंबर क्वेश्चन है, आगरा स्थित दयाल बाग संबंधित है फ्रेंड्स राधा स्वामी पंथ से। जो आगरा स्थित दयाल बाग है ये किससे संबंधित है फ्रेंड्स? तो रागा सॉरी राधा स्वामी पंथ से संबंधित है। तो फ्रेंड्स ये इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 91, यमुना एक्सप्रेसवे है, यमुना एक्सप्रेसवे है फ्रेंड्स ग्रेटर नोएडा से आगरा तक, ग्रेटर नोएडा से आगरा तक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान स्थित है फ्रेंड्स ये झांसी में स्थित है। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान झांसी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है 93, उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र भारत के 22 क्रांतिक प्रदूषित क्षेत्रों में सम्मिलित है? तो फ्रेंड्स ये सिंगरौली। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र भारत के 22 क्रांतिक प्रदूषित क्षेत्रों में सम्मिलित किया गया है? तो यह सिंगरौली को सम्मिलित किया गया है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स चौरानवे नंबर क्वेश्चन है 94, बेगम समरू, बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था। तो फ्रेंड्स ये सरधना में करवाया था। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया, ये सरधना में करवाया था। अगला क्वेश्चन है 95, उत्तर प्रदेश में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित की गई फ्रेंड्स इटावा में। सभी को पता है कि इटावा में स्थापित की गई। उत्तर प्रदेश में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित की गई तो ये इटावा में की गई। अगला क्वेश्चन है 96, ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थापित किया जा रहा है। ताज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थापित किया जा रहा है फ्रेंड्स ये फिरोजाबाद में स्थापित किया जा रहा है। पूर्व में गौतम बुद्ध नगर में प्रस्तावित था, पहले ये गौतम बुद्ध नगर में प्रस्तावित था, लेकिन बाद में क्या हुआ, फिरोजाबाद में स्थापित किया जा रहा है। अब अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स सत्तानवे नंबर क्वेश्चन को पढ़ें। उत्तर प्रदेश में विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ किया गया है। उत्तर प्रदेश में विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ किया गया है तो फ्रेंड दिसंबर 2005 में, दिसंबर 2005 में। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश उत्तर दक्षिण तथा पूरब पश्चिम गलियारे मिलते हैं तो फ्रेंड्स झांसी से मिलते हैं, ठीक है। उत्तर दक्षिण तथा पूरब पश्चिम जो गलियारे मिलते हैं वो झांसी में मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड 99, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा शहर उत्कृष्ट शहर योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है?
उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा शहर उत्कृष्ट शहर योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स ये कानपुर, ठीक है, कानपुर को शामिल किया गया है। चलिए फ्रेंड हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार, 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़ों के आधार पर उत्तर प्रदेश के किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम है? तो फ्रेंड देखिए गौतम बुद्ध नगर। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के आधार पर अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम है? तो फ्रेंड्स ये गौतम बुद्ध नगर में। तो फ्रेंड देखिए हमारे लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसे अच्छे से पढ़ लें। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय अवस्थित है फ्रेंड्स, तो ये मेरठ में अवस्थित है। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय मेरठ में स्थित है। तो फ्रेंड्स ये हमारे हंड्रेड क्वेश्चन थे। अगर कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट हो या समझ में ना आए, वैसे तो फ्रेंड्स ये तो रिवीजन क्लास थी और वन लाइनर क्वेश्चन थे, इसमें समझने ना समझने वाली कोई बात ही नहीं है, ठीक। जितना आप रिवीजन करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको आएगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवाइज करें और फ्रेंड्स ज़रूर बताएं कि क्लास कैसी थी। अगर क्लास फ्रेंड्स अच्छी लगे तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हम और भी फ्रेंड्स इसी तरह के वीडियो लेकर आएँ। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स अभी हम दो, दो से तीन वीडियो और उत्तर प्रदेश स्पेशल जीके के लेकर आएंगे, क्योंकि हमें UP PCS staff nurse exam होने तक टोटल हमें कंप्लीट करा देना है, उत्तर प्रदेश पूरा कंप्लीट करा देना है, क्योंकि आपको डाउट ना रहे। उत्तर प्रदेश से जितनी भी जीके होती है हम सभी कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। तो हमने शायद दो से तीन वीडियो ऑलरेडी बना दिया है उत्तर प्रदेश स्पेशल जीके, जीके से संबंधित, और जिसने नहीं देखा फ्रेंड देख लें। और हमने ये हंड्रेड प्लस क्वेश्चन का वन लाइनर था, ये रिवीजन के लिए था फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।